जैसे जैसे प्रत्याशियों के नाम सामने आ रहे हैं, वैसे वैसे झारखंड में चुनावी घमासान लगातार बढ़ता जा रहा है। और यही वजह है कि हम हैं कोडरमा विधानसभा में। कोडरमा भी एक ऐसा विधानसभा जो अभ्रक के लिए पूरे भारत में फेमस है, यानी सबसे ज़्यादा अभ्रक उत्पादन में कोडरमा का बहुत बड़ा रोल है। और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की लगभग 10 सालों से विधायक जीतती रही हैं और इसके अलावा अब तीसरी बार यानी जीत की हैट्रिक लगाने की कोशिश है। वहीं राष्ट्रीय जनता दल के प्रत्याशी भी यहाँ से चुनाव लड़ेंगी, हालांकि उनके नाम की घोषणा नहीं हुई है। तो वो कोडरमा जिसमें झुमरी तलैया आता है, इस समय हम झुमरी तलैया में, और मेरे ठीक पीछे जो बोर्ड आप देख रहे हैं ये झुमरी तलैया का है। झुमरी तलैया भी बहुत फेमस है और गानों के माध्यम से और टीवी के श्रोताओं के लिए झुमरी तलैया का नाम हमेशा सामने आता है। तो आज हम चलेंगे झुमरी तलैया में और लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि उनके मन में किस पॉलिटिकल पार्टी के लिए चल क्या रहा है। और सवाल ये भी कि आने वाला जो विधानसभा 13 तारीख को जो मतदान होने वाली है उसमें बढ़ चढ़ करके किसको कौन वोट देता है। तो मतदाताओं के मन की बात समझेंगे। आइए चलते हैं झुमरी तलैया में। झारखंड में चुनाव चरम पर है और सबसे बड़ी बात यह कि अब प्रत्याशियों के नाम भी पॉलिटिकल पार्टियां जाहिर करने लगी हैं। ऐसे में जो चुनावी सुगबुगाहट है वो बहुत तेज हो गई है। और इस समय हम कोडरमा में हैं। कोडरमा एक ऐसा विधानसभा जहां पर भारतीय जनता पार्टी लगातार 2 बार से जीत हासिल करती आ रही है और कोडरमा का ये इलाका झुमरी तलैया कहलाता है। झुमरी तलैया का नाम अब पूरी दुनिया में फेमस है। आज हम झुमरी तलैया में और हमारे साथ कुछ लोग हैं जो बात करने के लिए हैं, उनसे हम समझेंगे कि चुनावी बिसात किस तरफ जा रही है। क्या बीजेपी तीसरी बार जीतकर हैट्रिक बनाएगी या फिर कोई अन्य प्रत्याशी जीत हासिल करेगा। जहां तक राजद की बात है कि राजद कंफर्म है कि यहां से इलेक्शन लड़ेगा, लेकिन उन्होंने अपने प्रत्याशी का नाम जो है वो अभी जाहिर नहीं किया है। सबसे पहले आप ही से पूछते हैं, झुमरी तलैया में माहौल क्या है?
सर, माहौल तो हमारे बीजेपी के विधायक नीरा यादव पिछले 2 बार से विधायक हैं। इस बार भी बीजेपी ने उन्हें टिकट दिया है। पर मैडम से एक पर्सनली मैं अनुरोध करूंगा कि विकास शहर में जो होना चाहिए वो नहीं हो पाती है। आज भी ट्रैफिक की सबसे बड़ी समस्या है। बिजली पावर प्लांट यहाँ है, यहाँ का बिजली दिल्ली जाके दिल्ली के लोग सुखी हैं, पर हमारे यहाँ आज भी बिजली का कोई प्रॉपर व्यवस्था नहीं की गई है। नगर पालिका का वही बुरा हाल है, देखिए कचरा हर जगह, मतलब ट्रिपल इंजन की सरकार जरूर है हमारे शहर में, पर विकास जो होनी चाहिए वो आज भी समस्या वहीं के वहीं खड़ी है।
तो हैट्रिक लगेगी कि नहीं इस बार?
हैट्रिक लगेगी इस बार। एक निर्दलीय प्रत्याशी शालिनी गुप्ता जी भी खड़ी हो रही हैं। रुझान पब्लिक का सुनने में आ रहा है कि इस बार उनके तरफ भी अच्छा खासा बन।
बात कर लेते हैं कुछ और लोगों से, बात करके समझ में आ जाए। भैया क्या करते हो?
लेबर का काम करता है।
लेबर का काम। इस बार किसकी सरकार?
भाजपा की।
भाजपा की? क्यों?
उन्होंने अच्छा काम किया था पिछले डबल इंजन
मोदी जी ने कुछ दिया है कि नहीं दिया?
दिया है, आवास दिया है, बिजली पानी सब व्यवस्था बढ़िया दिया है,
हाँ। अच्छा, बिजली पानी व्यवस्था है और झुमरी तलैया में सब मस्त है।
सब मस्त, मेरे तरफ से सब ठीक ठाक है।
हाँ, सब ठीक ठाक। इनके तरफ से सब ठीक है। आप बताइए भाई साहब, आप बताइए क्या है माहौल यहाँ?
माहौल तो ठीक ही है।
किसका किसका?
हमारे तो बीजेपी है,
बीजेपी। बीजेपी क्यों भैया? बीजेपी क्या?
क्योंकि सेंट्रल को देखते हुए कर रहे हैं।
सेंटर को देखते हुए, मैंने सेंटर मोदी।
सेंट्रल, हाँ, मोदी सरकार को देखते हुए।
हाँ, मोदी का कामकाज यहाँ असर डाल रहा है।
हाँ।
अच्छा ठीक है, कुछ और लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
ब्रजकिशोर यादव।
हाँ यादव जी, किसकी सरकार आएगी?
अब की सर यहाँ बदलाव चाहते हैं हम,
हाँ, क्यों?
क्योंकि जिस सरकार की यहाँ चर्चा चल रही है बीजेपी की, मैं वैसा कुछ यहाँ विकास नहीं देख रहा हूँ जिससे आम जनता सुखी चैन अमन से है।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, माहौल खराब है यहाँ झुमरी तलैया में।
जी जी।
अरे ठीक है, ये बताइए, झुमरी तलैया है, पूरे भारत में नाम फेमस है, माहौल क्या है?
हर बार की तरह फिर इस बार कमल खिलेगा।
इस बार भी कमल खिलेगा, हैट्रिक लगेगी और निर्दलीय भी आ गई है सामने।
आने दीजिए, आने वाले का कमी है, किसी को रोक सकते हैं नहीं।
हाँ, नहीं तो क्या मुद्दे हैं? कुछ मुद्दा है आपका?
मुद्दा क्या रहेगा, जैसे चल रहा है वैसा ही ठीक है जी।
मतलब विकास हुआ है? ये लोग कह रहे हैं विकास ही नहीं हुआ है।
जितना हुआ उतना कम भी नहीं है
मतलब चाहे विकास हो ना हो, बीजेपी।
जी।
अच्छा, ये तो बड़ी बात हो गई। आप बताइए, आपके मन के अंदर क्या चल रहा है, कौन जीतेगा इस बार?
हमारे मन के अंदर यही चल रहा है कि जो मैंने सत्ता प्राप्त करने के बाद कोई पब्लिक के हित में नहीं सोचती है और पब्लिक का काम नहीं करती है, है ना। और उन लोग मैंने जितना भी प्रशासनिक विभाग
अरे तो वोट किसको जाएगा, क्या मुद्दे रहेंगे,
बोर्ड जो अच्छा काम करेगी, है ना, बदलाव चाहिए इस बार एकदम।
कौन कर रहा है? बदलाव चाहिए, हैट्रिक बड़ी मुश्किल हो जाएगी। इधर आइए, क्या नाम है आपका?
रमेश प्रसाद वर्मा।
वर्मा जी, कौन, किसकी पार्टी?
यही कमल खिलेगा,
कमल फिर खिलेगा? भाई वाह, क्यों खिलेगा?
खिलेगा। अच्छा काम करते हैं मोदी जी।
हाँ, अरे रोजगार मिला क्या?
रोजगार सब चीज़ दिए हैं, शौचालय दिए हैं, भवन दिए हैं, सब चीज़ दिए हैं हम लोगों को।
हाँ,
अभी चावल भी दे रहे हैं सब।
चावल भी मिल रहा है, ये देखिए। अच्छा ये बताइए, आप बताइए क्या कहानी है झुमरी तलैया की?
देखिए, कहानी तो ठीक नहीं है।
कहानी नहीं ठीक है। हाँ
ये विकास तो बाहर का हो रहा है, लेकिन गांव में जैसे हम लोग इस शहर में विकास यहाँ नहीं है।
हाँ, विकास नहीं हो रहा है।
ये देखिए ना, हालत देखिए ना,
हाँ,
आएगा बीजेपी मानते हैं,
अरे फिर भी विकास नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, काम नहीं हो रहा, फिर भी बीजेपी।
भी आएगा, लहर है ना सर का, लहर लहर चलते आ रहा, वही चलेगा।
लहर है, ये लहर है। इधर आइए, आप बताइए सर, क्या नाम है आपका?
अरे हमरा अब्दुल हक नाम है।
अब्दुल हसन। काम वाम हुआ है कि नहीं कुछ हुआ ये बताइए?
अरे काम क्या दिखाइए रहा है सबको, काम यहाँ काम कुछ नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है तो बदलाव होगा?
वो बदलेगा, पब्लिक सब बदलेगा तो बदलाव।
तो आप पब्लिक नहीं है। अरे इधर अम्मा इधर आइए, क्या नाम है आपका?
चंपा देवी।
वोट किसको जाएगा इस बार?
जिन्हें जाएगा उन्हें जाएंगे।
जिनने जाएगा, किधर जाना है?
अब जिधर सब जाएगा उधर पता करेंगे, उधर जाएगा।
अच्छा ठीक है, इनसे भी बात कर लेते हैं। ये बताइए, आप बताइए, आप क्या समझते हैं कि मतलब किस बार, इस बार कौन जीतेगा?
जीतेगा को देखिए, जो सरकार जो है तो यहाँ पर विकास का सबसे बड़ा समस्या रहा है आज तक। कभी बिजली, पानी, नगर पालिका, ये सब, हाँ मतलब वही सरकार है, लेकिन यहाँ पर विधि व्यवस्था सब सुचारू रूप से सब कोई चलती नहीं है, सब में जो है सो वो है।
काम नहीं हो रहा, साफ सफाई नहीं है,
तो जीत जाएंगी अलग बात है, लेकिन वो विधि
मतलब आपको फिर भी लगता है कि बीजेपी जीतेगी?
उम्मीद है, कुछ कहा नहीं जा सकता इस बार। हाँ जी,
नहीं, ऐसा क्या है कि जब काम नहीं हुआ, सड़कें नहीं, तो लोग काम नहीं देखते हैं, पार्टी देखते हैं, सिंबल देखते हैं क्या?
मोदी जी के नाम पे वोट मिल जाए ना, तो ऐसे ही जो है सो यहाँ पर्सनली इनके नाम पे तो बड़ी मुश्किल है।
तो ये तो कह सकते हैं ना कि झुमरी तलैया में मोदी का जादू चल रहा है क्या?
हाँ, बस उन्हीं के नाम पे जो वोट मिल जाए, बीजेपी को मिल जाए, ऐसे काम के नाम, विकास के नाम पे वोट यहाँ पे नहीं सुने
हाँ, ये तो बड़ा अलग कहानी है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि भाई प्रत्याशी काम किया नहीं किया वो मैटर नहीं करता क्या?
नहीं। मैटर प्रत्याशी काम करता तब तो बात ही अलग था, और प्रत्याशी काम नहीं कर पाते हैं, जिसका समझ आपको है दिखाना क्या है, सब दिख रहा है उन तो जब दिखने का चीज़ है। मोदी जी के नाम पे बस केवल वोट मिल जाता है कि इस बार आए तो हो सकता है कहीं सुधार हो जाए, अलग चीज़ है। पर।
और ये मैं अपने दर्शकों से बताऊं कि ये अभ्रक का सबसे बड़ा केंद्र माना जाता है और अभ्रक का बड़ा कारोबार भारत में नंबर 1 अभ्रक उत्पादन करने वाला कोडरमा रहा है। ये बताइए कि अगर जो है, अगर हम बात करते हैं रोजगार की, हम बात करते हैं मजदूरों की स्थिति की, हम बात करते हैं सफाई की, सड़क की, तो इन सारी चीजों पर क्या मिलता है आपको? कुछ दिखाई देता है?
सर काम तो गांव ग्रामीण क्षेत्र में थोड़ी हुई है, पर शहरी क्षेत्र में काम नहीं दिखती है सरकार की सर। और रोजगार वगैरह का तो ऐसा कुछ कहना ही नहीं है। बस वोट सिर्फ हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पे कैंडिडेट को मिलता है,
अच्छा, मोदी के चलते यहाँ वोट मिलता है,
सिर्फ ओनली मोदी। मोदी के चलते कैंडिडेट जीतते हैं, मोदी के चलते ही वोट मिलता है, क्योंकि उनका काम पूरा विश्व देख रहा है, पूरे देश को बदल दिया उन्होंने।
मगर लोकल लेवल की बात करें, कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ समस्या है।
जी समस्या बिल्कुल है सर। इस बार बीजेपी को कड़ा मेहनत करना पड़ेगा, तब वो तीसरी बार सीट को निकाल पाएगी, नहीं तो इस बार मुकाबला उनको कांटे का मिलेगा सर।
अच्छा, अभी तो प्रत्याशी भी नहीं जाहिर हुआ है। ये बताइए, राजद का प्रत्याशी नहीं आया है, राजद सीट लड़े, आपको क्या लगता है उनकी क्या संभावना है?
उनका सर अभी को बहुत मुश्किल है उनका।
क्योंकि समय के साथ लगातार उनका जनाधार गिरता रहा।
हाँ, उनका बहुत मुश्किल है उनका सर, यहाँ पर नहीं है।
क्यों मुश्किल है?
उनका विकास वही है, विकास है, विकास नहीं कर रहा है यहाँ पर। विकास का मुद्दा है यहाँ सब दिन सर, ना इसको कोई अच्छा स्कूल है, ना कोई अच्छा अस्पताल है, यहाँ कुछ भी नहीं है। कुछ भी हो तो यहाँ के लोग बाहर जाते हैं, यहाँ कुछ भी सुविधा नहीं मिल पाता है यहाँ के लोगों के लिए।
अच्छा ये बताइए, झारखंड में सरकार की वापसी है हेमंत सोरेन की होगी या नहीं होगी?
बिल्कुल नहीं होगी। फिर से इस बार बीजेपी आएगी और नरेंद्र मोदी जी फिर से झारखंड में अपना सरकार बनाएंगे। भाजपा की सरकार बनेगी इस बार।
नरेंद्र मोदी कहाँ से बनाए? मतलब नाम नरेंद्र मोदी का रहेगा, तो फिर डेवलपमेंट होगा कि नहीं होगा?
जी जी जी, बिल्कुल होगी। विकास पूरे देश की मोदी जी ने किया तो झारखंड तो उनका प्यारा राज्य है।
कोडरमा में अगर मोदी की बात हो रही है तो इसका मतलब ये है कि स्थानीय नेतृत्व को लेकर के, उनके काम को लेकर के लोग सवाल उठा रहे हैं, लेकिन मोदी पर भरोसा है। ये भरोसा क्यों है मोदी पर?
मोदी है तो मुमकिन है सर। मोदी जी ने देश को 10 साल में बदल के रख दिया है। आज देश नहीं पूरा विश्व मोदी मोदी की तारीफ करता है सर।
वो तो ठीक है, लेकिन एक बात बताइए, इलेक्शन होगा कोडरमा में, नाम होगा मोदी का, ये कोई ठीक बात है?
जी बिल्कुल, स्थानीय स्तर से लेकर के और केंद्र स्तर पे जैसा हम नेतृत्व प्रदान करते हैं, स्थानीय स्तर से ही केंद्र तक मजबूती होती है। और ये हम लोग देख सकते हैं, अगर बीजेपी आती है और नरेंद्र मोदी की सरकार बनती है स्टेट में, तो इससे क्या है कि हम लोग सबसे पहले अभी देख रहे हैं सुरक्षा एक सबसे बड़ा मुद्दा था। पहले हम लोग देखते थे 2014 के पहले जगह जगह बम ब्लास्ट होते थे, नक्सलाइट्स जगह जगह रोड बैरिकेड करते थे, ब्लास्ट करते थे, विकास के कार्य नहीं होने देते थे। और वर्तमान
अब नहीं है ऐसा।
अभी क्या है कि बहुत कम हो गया है, ऐसा नहीं बोल सकते कि नहीं है, लेकिन बहुत कम हो गया है और सही तरीके से उन पर नियंत्रण स्थापित करने का जो है प्रयास किया जा रहा है।
ये बताइए, इस बार कौन जीतेगा, ये बता दीजिए।
अभी तो कुछ कहना मुश्किल है। अब चुनाव
कौन दमदार प्रत्याशी है यहाँ?
दोनों दमदार है, तीन एक और निर्दलीय प्रत्याशी जो शालिनी गुप्ता हैं, वो भी अच्छी प्रत्याशी हैं, वो भी लगनशील हैं, वो भी जीते तो बहुत अच्छी बात है। नहीं समझे, 10 साल तो हम लोग यहाँ पे नीरा यादव जी को देख चुके हैं।
काम हुआ कि नहीं कुछ हुआ?
हुआ काम, नो डाउट, ऐसा नहीं हम बोल रहे हैं काम नहीं हुआ, लेकिन चेहरा भी चेंज होना चाहिए हमारे।
चेहरा चेंज होना चाहिए। आप बताइए, क्या माहौल है यहाँ पर झुमरी तिलैया में?
माहौल तो सब कुछ ठीक है, लेकिन कहे का मतलब है यही बात कि सरकार जो है सो थोड़ा सा महंगाई के प्रति में देखा जाए।
महंगाई बड़ा इश्यू है,
हाँ, महंगाई के प्रति में देखा जाए और तरह तरह के जो है धार्मिक पर राजनीति नहीं किया जाए।
धार्मिक राजनीति ना किए जाए। ये बताइए, पूरा गेरुआ वस्त्र में आप बैठे हुए हैं, आप कह रहे हैं धर्म की धर्म में क्या दिक्कत है?
धर्म से राजनीति करना बेकार होता है।
धर्म से धर्म तो हर चीज कर रहा है, हर चीज धार्मिक होना चाहिए।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता है।
धर्म का मतलब क्या होता है?
<laughs> धर्म है जो कि धर्म से कभी राजनीति हुआ ही नहीं है। और अब धर्म का मतलब है
तो कौन करता है धर्म की राजनीति बताइए,
तो कर्म सबसे बड़ा पूजा है।
कौन कर रहा है यहाँ धर्म की राजनीति?
जैसे हो रहा है ये तो <laughs> दुनिया देख रहे हैं।
दुनिया देख रही है। बताइए क्या कर रहा है, आपने भी टीका लगा रखा है, राजनीति में धर्म आ जाए तो क्या दिक्कत है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। धर्म के लिए दुनिया जीता है, अपने जात के लिए धर्म हिंदू सब जीता है। हम हिंदू हिंदू के लिए जिएंगे हैं?
अब बताइए।
धर्म बनाया गया है लेकिन हिंदू के लिए राजनीति नहीं बनाया गया है। नहीं, धार्मिक से नहीं,
हाँ,
अपना राजनीतिक सब सीखता है, रोटी सब सीखता है। आप कमाते ना बाबा, आप चंदन लगाइएगा तभी आपको 2 रुपया मिलेगा।
चंदन लगाएंगे, ये पूरा वेशभूषा
बजरंगबली के दरबार पर सब जाते हैं। कोई कहते हैं मार्बल लगा देंगे, कोई कहते हैं कि सोना का घंटी लगा देंगे। भगवान उससे पूछे हैं कि अरे बेवकूफ, तुम देने के लिए आए हो कि लेने के लिए आए हो? हमारे पास से आए हो तो कुछ लेने के लिए आए हो ना। तुम जब आते हो तो सोना का घंटी लगा देंगे।
नहीं लगाना चाहिए, दान नहीं करना चाहिए।
दान क्यों? दान आप दे रहे हैं, आपका पोता उसमें छीन रहा है। आप तो दान दे रहे हैं लेकिन।
तो बहस बहस अलग जा रही है। ये बताइए, क्या ये कोडरमा में जो है झुमरी तलैया का इलाका है, पूरे दुनिया भर में नाम फेमस है, पर काम तो कुछ हुआ नहीं।
काम तो कुछ नहीं है। आज झारखंड हम लोग का अलग हुआ बिहार से, क्या विकास हुआ? आज वही है, सब कुछ यहाँ है, खनिज पदार्थ सारा यहाँ है। हम लोग को क्या मिला? आज हम लोग का खाने कमाने का छर्री था, मायका खत्म हो गया, गिट्टी छर्री आए वो भी खत्म हो गया, और विकास है क्या? है वो भी खत्म है।
वोट फिर भी बीजेपी।
क्या कीजिएगा? और लहर लहर अपने।
लहर है भैया, लहर है। ये बताइए, टीका तो ठीक है आपका, इस बार जीत का टीका किसको मिल गया?
<laughs> ये वक्त बताएगा,
अरे वक्त तो बता ही देगा, आप भी बताओ ना, मतलब माहौल क्या है ये तो बताओ।
पहले क्या बताएं। माहौल अभी ठीक है सब। देखिए, जो किया है, जो मेहनत किया उसको मिलेगा।
तो कौन मेहनत किया है?
अभी अगर हम बोल दें तो हो सकता है कि मेरे पीछे आपे पड़ जाइए,
अरे हम काहे पीछे पड़ेंगे भैया। हाँ समय, अरे बताइए, समय से पहले बता दीजिए कौन किसका माहौल है?
समय बताएगा।
परिवर्तन शालिनी गुप्ता।
परिवर्तन,
शालिनी गुप्ता।
तो कहाँ है, क्या आधार है परिवर्तन का?
10 साल देखे मैडम को, दूसरा चेहरा को भी चांस देना चाहिए।
मतलब निर्दलीय है शालिनी, यही कह रहे हैं ना?
जी, शालिनी गुप्ता जो है निर्दलीय आ रही है, परिवर्तन चाहिए। कोडरमा में अगर विकास लाना है तो शालिनी गुप्ता को लाना है।
लाना पड़ेगा। काका का नाम है?
हमारा धारो दास।
तो वोट वोट देता हुआ? वोट देते हैं?
हाँ,
किसको वोट देते हैं?
मोदी जी का।
मोदी जी को ये भी देते हैं। बताइए मोदी जी को क्यों देते हैं?
वही सब कुछ देते हैं। एक चावल देते हैं, एक दो किलो कपड़ा देते हैं, पैसा देते हैं, और इससे बढ़ के क्या चीज़ है।
अरे मोदी का जादू सर चढ़ कर बोल रहा भाई। हाँ जी बताइए।
पिछले 15 दिनों से कोडरमा में डेंगू का बहुत ज़्यादा प्रकोप है, लेकिन यहाँ पर जो भी सिटिंग विधायक है या सांसद है वो टिकट फाइनल करवाने और कटवाने में ही बिजी थी।
जिसके कारण कोडरमा में कितने जान चले गए।
ये डेंगू चला गया, जान बड़ी दिक्कत हो रही है। आप कह रहे हैं बीजेपी जीतेगी, समस्या तो बहुत ज्यादा है ना, फिर कैसे जीतेगी,
समस्या अपने आप हल हो जाएगा, वो तो ऊपर देखिएगा,
कैसे होगा भैया? 10 साल में तो हुआ नहीं, 15 साल में हो जाएगा।
वो कितना भी कुछ होगा, रोटी वहीं से खाएगा जहाँ जाने वाला है, जहाँ चल रहा है। सादा विकास, सादा जिंदगी, सब
ये जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम छिपा रहे हो,
बहुत गम है <laughs> लेकिन गम अपने आप हो जाएगा।
दूर हो जाएगा।
हाँ, 23 को अपने आप रिजल्ट समझ में आएगा।
अच्छा ठीक है, ये बताइए आप क्या कह रहे हैं,
आना तो बीजेपी ही चाहिए।
बीजेपी आना चाहिए?
हाँ, बीजेपी आना चाहिए।
वाह भाई, कहाँ हो, क्या करते हैं आप?
10 साल से आदमी देख देख रहा है, जॉब करते हैं
क्या करते हैं आप? जॉब करते हैं, काहे में?
ये आरकेएस कंस्ट्रक्शन में।
तो ये बताओ, ठीक ठाक चल रहा है सब बढ़िया?
एकदम एकदम
झुमरी तलैया में डांस चल रहा है?
एकदम बढ़िया, एकदम विकास है, विकास है।
हाँ।
जहाँ देखिए तहाँ पे देखिए देश में आज कितना।
अरे ये क्या कह रहे हैं बताइए, विकास है विकास है, आप कह रहे हैं हुआ ही नहीं कुछ।
विकास नहीं हुआ तभी तो परिवर्तन खोज रहा है जनता यहाँ का।
अरे इधर आइए, नीचे आइए महाराज, आप तो अभी से ऊपर चढ़ गए।
बिल्कुल नहीं, देखिए परिवर्तन तो हुआ है। और क्या है कि कई बार जैसे कि राज्य में सरकार किसी और की होती है और विधायक किसी और पार्टी का होता है, तो राज्य मशीनरी से उस तरह का सहयोग नहीं मिल पाता है।
डबल इंजन की सरकार की बात कर रहे हैं, ये बताइए, ये डबल इंजन की सरकार, आप बताइए आपके मन में क्या चल रहा है?
मेरा मन में एकदम बीजेपी होना चाहिए।
कहाँ है भैया?
का है भैया, देश सुरक्षित, हम सुरक्षित हैं। पहले बम ब्लास्ट होता था कश्मीर बॉर्डर पर, देखिए कितना सेना का मत्था काट के लेके गया, लेकिन एक भी आपस नहीं।
देश वाला मुद्दा सबसे पहले आ गया यहाँ,
पहले देश सुरक्षित है, हम सुरक्षित है। महंगाई तो गया, 1 रुपया भी रहेगा तभी खाएंगे, 100 रुपया रहेगा तभी खाएंगे, कुछ भी हो जाए, लेकिन होना चाहिए मोदी जी का केंद्र में और राज्य में बीजेपी का, तभी सुरक्षित होगा सब देश।
मतलब महंगाई हो जाए, सिलेंडर के दाम बढ़ जाए, कुछ भी हो जाए। हाँ, ये भी कुछ कह रहे हैं, बताइए।
हम महंगाई का देख रहे हैं बार बार, बहुत सारे लोगों के द्वारा ये मुद्दा उठाया जा रहा है। तो अभी देखा जाए कि पेट्रोल जो है 100 रुपया से ऊपर है या 100 रुपये के करीब है। वो जो लोग उठा रहे हैं उनसे पूछा जाए कि पहले 20-25 रुपये पेट्रोल था तो आपके पास बाइक थी, आपके पास कार था? नहीं था। लेकिन आज 100 रुपया पेट्रोल है, 100 रुपये डीजल है, लेकिन 4
अरे महंगाई से फर्क नहीं पड़ता क्या?
भैया फर्क पड़ता है, मगर ये स्थानीय चुनाव है, ये स्थानीय चुनाव है, देश के चुनाव में मोदी जी को भेज दिया।
कह रहे हैं।